सब्सक्राइब टैग टीवी यूट्यूब चैनल एंड प्रेस ते नोटिफिकेशन पटन असलाम अलेकम नाजवीन टैग टीवी के पाकस्तान स्टूडियो से मैं हूँ रुकसाज शेजा सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूस हैडलाइन्स कोरोना मजीद 13 अफराद की जान दे गया वारस से 3,20,463 शहरी मतासिर गुज़िशता 24 घंटों में गुरोना के 615 ने केसिस रिपोर्ट हुए पंजाब हुकूमत ने कोरोना हीरोस को एवार्ड देने का ऐलान कर दिया पाकिस्तान अक्वाम मुटहदा की इनसानी हुगूप कांसल का मेंबर मुंतखिब बड़ी सिफार्थी काम्याबी शाममुत कुरिशी ने कहा है कि पाकिस्तान को इतनी कसी तादात में वोटों का मिलना आलमी सطح पर पाकिस्तान की पॉलिसियों पर इतमाद का इसहार है कोईटा में जेरत आमिर पुल पर काम करने वाले मजदूरों पर दस्ती बम हमला 14 अफराज जखमी हमले के जखमियों में 5 मजदूर और 2 राही गेर बच्चे शामिल है पुलिस का कहना है कि दस्ती बम जेरत आमिर पुल पर काम करने वाले मजदूरों पर फैंका गया वजिराजम इमरान खान ने इंतकाम के लावा कोई और काम नहीं किया जहमूरियत के नाम पर इमरान खान जैसी आमरियत लेकर आएंगे तो मुलक आगे नहीं बढ़ेगा फार्जास साथ रफी का कहना है कि हकूमत अमन और अमान काई रखे अपॉजिशन का कानून तोडने का कोई प्लैन नहीं पीडियाइम के जलसे में पहले लाहूर पुलिस का राइवेंट जाती उमरा सील करने पर गार नून लीग ने मतबादल हिकमत अमली तयार कर ली नून लीग ने प्लैन A, B, C और D तश्कील दे रखे हैं कैनिडा में आपके पास डॉक्टर और लॉयर होना बहुत जरूरी है हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसा नाम जो है रिलाइबल, ट्रस्टवर्दी और ओनेस लॉफरम ऑफ शिखाशारदा 905-956-6699 पर फैमिली लॉफ, रियल एस्टेट, विल्स और किसी भी तरह के एफिडेविट जा पैरा लीगल प्रॉब्लम्स के लिए लॉफरम ऑफ शिखाशारदा 905-956-6699 पहली कंसल्टेशन विल्कुल फ्री है, कॉल लॉइर शिखाशारदा 905-956-6699 मुर्ग भर में कोरोना वारिस के फाल केसिस में जाफा हुआ है, मरीजों की तादाद 8,782 हो गई जबके गुज़िश्टा 24 गंटों में 13 अफराद कोरोना के 22 जान से हाथ दो बैटे, वजमियमवाद की तादाद 6,601 हो गई मजी तफसिला जानते हैं इस रिपोर्ट में मुल्क भर में कोरोना वारिस के फाल केसिस में जाफा हुआ है, मरीजों की तादाद 8,782 हो गई जबके गुज़िश्टा 24 गंटों में 13 अफराद कोरोना के 22 जान से हाथ दो बैटे नेशनल कमांड एंड आपरेशन सेंटर के तादा आदाद और शुमार के मताबग गुज़िश्टा 24 गंटों में करोना के 615 नए केसिस रिपोर्ट हुए जिसके बाद मुल्क भर में मजमुई केसिस की तादा 3,20,463 हो गई NCOC के मताबग फाल केसिस की तादाद 8,782 हो गई जबके अब तक करोना वारिस में मुब्तिला 3,5,080 मरीज सहत्याब हो चुके हैं गुज़िशना 24 गंटों में मजीद 13 अमबाद रिपोर्ट हुई जिसके बाद मजमुई अमबाद की तादाद 6,601 हो गई सिन में मरीजों की तादाद 1,40,756 पंजाब में 1,1014 खैबर पक्तूम खा 38,427 इसलामबाद में 17,526 बलोचिस्तान में 15,577 आजाद कश्मी 3,198 और गिलगित बलतिस्तान में 3,965 तादाद हो गई दूसी जाने पंजाब हुकूमत ने करोना हीरोस को एवार्ट से नावाजने का ऐलान कर दिया सदे मम्रिकर डॉक्टर आरिफ अलवी 27 अक्तूबर को करोना हीरोस को शान पाकिस्तान एवार्ट देंगे एवार्ट से देनी की तक्रीब गवर्णर हाउस लाहूर में 27 अक्तूबर को मनकिद होगी सदे मम्रिकर डॉक्टर आरिफ अलवी तक्रीब के महमाने खुसी होंगे गवर्णर पंजाब की जाने से करोना हीरोस के एख़ाज में इशाया भी दिया जाएगा अक्वाम मतहदा की इनसानी हुकूप कांसल के इंतखबाद में पाकिस्तान ने रिकॉर्ड वोट हासल किये और 191 में से 170 वोट लेने में कामियाब हुआ पाकिस्तान ने एशिया पैसिफिक रीजन में सबसे ज्यादा वोट हासल किये मजीद जानते हैं स्टिपोर्ट में पाकिस्तान ने भारी अक्सरियत से आएंदा तीन साल के लिए अक्वाम मतहदा की इनसानी हुकूप कांसल का रुकन मुंतकिब होकर एक और सिफार्थी कामियाबी हासल कर ली है शामेमूद कुरेशी ने कहा है कि पाकिस्तान को अतनी कसी तादात में वोटों का मिलना आलमी सźर्था पर पाकिस्तान की पालेसियों पर एथमाद का इज़ार है पाकिस्तान ने हमेशे अक्वाम मतहदा समेत तमाम आलमी फॉर्म्स पर बन्यादी इंसानी हकूग के तहाफूज और इंसानी हकूग की पासदारी के लिए आवास बुलंद की है अक्वाम मतहदा के इंसानी हुकूप कौंसल के इंतखाबात में पाकिस्तान रे रिकॉर्ड वोट हासल किया और 191 में से 179 वोट लेने में काम्याब हुआ पाकिस्तान ने एशिया पैसिफिक रीजिनल में सबसे ज्यादा वोट हासल किये शाम हमुद करेशी ने कहा कि पाकिस्तान को इतनी कसी तादात में वोटों का मिलना आलमी सिता पर पाकिस्तान की पालेसियों पर एतमाद का इज़ार है पाकिस्तान ने हमेशा कामि मुतहिदा समेड वृट का एक इंतहाई अहम पारम है वृट को अधरी जारी नी ज्यादी न्सानी हुकी सेंगीन खिलाफ वर्जियों का ना सिर्फ नोटिस लिया बलकि उन मजालिम को रिपोर्ट्स की शकल में मुरत्ब किया और भारत के गयर कानूनी एकदाम का परदा चाक किया वजीर खारजा ने कहा पाकिस्तान अक्वाम मुतहदा की इन्सानी हुकूप कानसल के प्लाइटफॉर्म पर मगजूजा कश्मीर के मजलूम बासियों समय दुनिया भर के मजलूमों के हक में आवास उठाता रहेगा सूबर बलोचिस्तान के दारल हकूमत कोईटा में समंगली रोड पर दस्ती बम हमला हुआ जिसके नतीजे में 14 अफराद जखमी हो गए पुलिस का कहना है कि दस्ती बम जेर तामीर पुल पर काम करने वाले मजदूरों पर फैंका गया इस अवाले से मज़ीद चानते हैं सूबर बलोचिस्तान के दारल हकूमत कोईटा में जेर तामीर पुल पर काम करने वाले मजदूरों पर दस्ती बम हमले के नतीजे में 14 अफराद जखमी हो गए हमले के जखमियों में 5 मजदूर और 2 रहगीर बच्चे शामिल है तफसिलात के मताबिक सूबर बलोचिस्तान के दारल हकूमत कोईटा में इस मंगली रोड पर दस्ती बम हमला हुआ जिसके नतीजे में 7 अफराद जखमी हो गए पुलिस का कहना है कि दस्ती बम जेर तामीर पुल पर काम करने वाले मजदूरों पर फैका गया पुलिस के मताबिक दस्ती बम हमले के जखमियों में 5 मजदूर और 2 रहगीर बच्चे शामिल है जबके जखमियों को अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है और बम डिस्पोजल टीम इस मंगली रोड पर जाएवगवववववववववववववववववववववववव जिसके नतीजे में 5 अफराद जाबहक और 10 जखमी हो गए थे जखमियों में एन एफ एलकार भी शामिल थे चमन बम धमाके के मुकदमा एसे चो की मुद्यत में नामालूम अफराद के खिलाफ दर्च किया गया था जिसमें देहशत गर्दी, गतल, एकदाम कितल, खौफ औ खिरास फैलाना और अमलाक को नुकसान पहुँचाने की दफात को शामिल किया गया मुस्जिम लीग नून के रहनुमा और साबिक वफाकी वजीर खौजा साथ रफीक कहते हैं कि वजिर आजम इमरान खान ने इनतकाम के लावा कोई काम नहीं किया मुस्जिम लीग नून के रहनुमा और साबिक वजीर खौजा साथ रफीक कहते हैं कि वजीर आजम इमरान खान ने इनतकाम के लावा कोई और काम नहीं किया अदालत में पेशी के मौके पर मीडिया से गुफटगू करते हुए खौजा साथ रफीक ने कहा ओपोजीशन मुतहित हो जाए तो हालात पहले जैसे नहीं रहते उन्होंने कहा कि जम्हुरियत के नाम पर इमरान खान जैसी आमरियत लेकर आएंगे तो मौलक आगे नहीं बढ़ेगा नून लीगी रहनुमा ने कहा कि बगावत के मुकदमे से जग हसाई हुई है हकूमत बैक फूट पर चली गई है उनका मजीद कहना है कि शरारतों का हुकूमत को कोई फाइदा नहीं होगा हुकूमत मुक्तलिफ हद कंडे इस्तेमाल कर रही है मगर जलसा नहीं रुकेगा वाजा साद रफीक का ये भी कहना है कि हुकूमत अमन ओमान गाइम रखे उपोजिशन का कानून तोड़ने का कोई प्लान नहीं है जाती उम्रा सील होने से नून लीग ने मतबादल हिकमत अमली तयार कर ली मर्यम नवास जाती उम्रा से किसी और जगा मुन्तिकल हो सकती है नून लीग ने प्लान A, B, C और D तश्कील दे रखे हैं बजी जानते हैं सिपोर्ट में प्राय के मताबिक जाती उम्रा सील होने से नून लीग ने मतबादल हिकमत अम्री तयार कर ली, मर्यम नवास आज रात या कल जाती उम्रा से किसी और जगा मुंतकिल हो सकती हैं। नून लीग ने प्लैन A, B, C और D तश्कील दे रखे हैं। दूसे जाने प्राइवन अड़ड प्लॉट पर कंटेनर्स की पकरधकर शुरू कर दी गई है और पुलिस ने अड़ड प्लॉट रोड़ पर पाँच कंटेनर के ड्राइवर्स से चाबिया और कागसात ले लिए हैं। ड्राइवर्स का कहना है के सड़क पर रुकावट खड़ी करने के लिए कंटेनर्स को पकर लिया गया, कंटेनर्स में माल भरा हुआ है, खराप होने का खच्चा है, हम गरीब लोग हैं, पुलिस हमारी बात नहीं सुन रही, पुलिस ने जबरदस्टी कंटेनर्स को रोक रखा है ख्याल रहे पीडियम के पहले जल्से में दो दिन रह गए शाहित खाकान अबासी एहसान इकबाल राना सना उल्ला मारिया मौरंगजेब जल्से के इंतजमात का जाइज़ा लेने के लिए मौजूद हैं ताहम जल्से के मकाम पर इंतजामिया और नून लीगी गयादत में डेड लॉक खतम ना हो सका नून लीग की जेना इस्टेडियम में जल्से की दरख्वास पर गुज्रावाला इंतजामिया ने अब तक फैसला नहीं किया मजीद खबर भी बुलिटन का हिस्सा होंगी मगर इस ब्रेक के बाद